रिस्तो की सिलाई अगर भावनाओं से हुई है तो तूटना मुश्किल है और अगर स्वार्थ से हुई है तो ठिकना मुश्किल है कोई भरोसा तोड़े तो उसका धन्यवाद करें वही हमें सिखाते हैं कि भरोसा बहुत सोच समझ करना चाहिए ये मायने नहीं रखता कि आपने जिंदगी में कितनी सांसे ली बलकि ये मायने रखता है कि आपने उन सांसों में कितनी जिंदगी जी आईना और परचाई के जैसे मित्र रखू क्योंकि आईना कभी जूट नहीं बोलता और परचाई कभी साथ नहीं छोड़ती नाराजगी कभी वहां मत रखिएगा जहां आपको ही बताना पड़े कि आप नाराज है कितना अच्छा था वो बच्पन कहीं भी खुल कर रो लेते थे अब तो रोने के लिए भी जगह चाहिए और अगर कोई रोता देख भी ले तो हजार जवाब भी देने पड़ते हैं जरूरी नहीं हर तूटा हुआ इनसान आपको रोता हुआ मिले कुछ अपनी मुस्कान के पीछे लाको दर्द छुपाए रखते हैं बहुत खास होते हैं वो लोग जो आपकी आवाज से आपकी खुशी और दुख का अंदाजा लगा लेते हैं रह गई है कुछ कमी तो सिकायत क्या है इस जहां में सब अधूरा है मुकमल क्या है अपने होटों पर सजाना चाहता हूँ आ तुझे मैं गुनगुनाना चाहता हूँ ठक गया मैं याद करते करते तुझको अब तुझे मैं याद आना चाहता हूँ कोई आशू तेरे दामन पर गिरा कर बूंद को मोती बनाना चाहता हूँ आकडी हिचकी तेरे जाने पे आए मौत भी मैं सायराना चाहता हूँ कडीब से कडीब का रिष्टा भी छुपाते हैं लोग और अमीर से दूर का रिष्टा भी बढ़ा चड़ा कर बताते हैं लो गुरूर मत कर जो आज तेरे पास है वो कल दूर भी हो सकता है और जिसको तू पत्तर समझता है वो कोही नूर भी हो सकता है मैं भूला नहीं हूँ किसी को मेरे बहुत दोस्त है जमाने में बस थोड़ी जिंदगी उलजी पड़ी है दो वक्त की रोटी कमाने में मुशीवत में अगर मदद मांगो तो सोच कर मांगना क्योंकि मुशीवत थोड़ी देर की होती है पर एहसान जिंदगी भरका आज हम हैं कल हमारी यादे होंगी जब हम ना होंगे तब हमारी बाते होंगी कभी पल्टोगे जब जिंदगी के ये पन्ने आपकी आखो से भी बरसाते होंगी पतजर में ही रिष्टो की परक होती है बारिस में तो हर पत्ता हरा ही दिखता है किताबों की अहमियत अपनी जगह है जनाब सबक वही याद रहता है जो वक्त और लोग सिखाते हैं बहुत सौक था मुझे सब को खुश रखने का वो तब आया जब खुद को जरूरत के वक्त अकेला पाया नुक्स निकालते हैं लोग इस कदर हम में जैसे उन्हें खुदा चाहिए था और हम इनसान निकले बहुत कम लोग हैं जो मेरे दिल को भाते हैं और उससे भी बहुत कम है जो मुझे समझ पाते हैं सायद मैं इसलिए पीछे हूँ मुझे होस्यारी नहीं आती बेसक लोग ना समझे पर मुझे गद्दारी नहीं आती बातों की मिठास अंदर का भेद नहीं खोलती मोड को देखके कौन कह सकता है कि ये साप खाता होगा नौ मांग कुछ जमाने से ये देकर फिर सुनाते हैं ये एहसान जो एक बार तो लाक बार जटाते हैं अपनी उचाई पर ज्यादा घमंड मत करना दोस्त सुना है बादलों को भी पानी जमीन से उठाना परता है मुसीबते हुई से भड़े थैले की तरह होती है देखते रहोगे तो बहुत बारी दिखेगी और उठा लोगे तो एकदम हलकी हो जाएगी किसी के दिल को चोट पूचा कर माफी मांगना बहुत आसान है लेकिन खुद चोट खाकर किसी को माप करना बहुत मुश्किल है पड़क अगर हीरे की करनी है तो अंधेरे का इंतजार करो वरना धूप में तो काच के टुकडे भी चमकते हैं बहुत मुश्किल नहीं है जिन्देगी की सच्चाई समझना जिस तराजू पर दूसरे को तौलते हैं उस पर कभी खुद बैठ कर देखिए पर दूसरे को तौलते हैं